हलो मैं हूँ डाइटीश नीटा दिवान और आज जो क्वेस्टिन बहुत जादा पूछा जाता है कि क्या डाइबेटीज के पेशिंट आम खा सकते हैं क्या डाइबेटीज के पेशिंट्स फ्रूट खा सकते हैं तो फ्रूट क्या है फ्रूट जो बना हुआ है उसमें बेसिकली होती है फ्रूट शुगर फ्रक्टोस और उसमें होते हैं धेर सारे वाइटमिन्स धेर सारे मिनरल्स और उसमें होता है soluble fiber, insoluble fiber ये सारी चीज़े जो है वो आपके blood pressure के लिए अच्छी है आपके heart के लिए अच्छी है obesity को कम करने के लिए अच्छी है और इसमें जो polyphenols हैं वो anti-inflammatory होते हैं तो जहां आपके inflammations हैं वो कम होती है acidity कम होती है constipation कम होती है तो fruits जो है वो हमारे जो diet है उसका एक बहुत important हिस्सा है अगर आपको type 2 diabetes है तो क्या आपको पता है कि ये reversible है आप अपने lifestyle में changes लाकर अपने जो sugar है उसकी दवाई कम कर सकते हैं और दीरे दीरे हो सकता है वो बंद भी हो जाए तो उसके लिए आपको awareness होनी चाहिए कि आप क्या चीज़े हैं जो आपके sugar को control करेंगे और आप आम भी खा सकते हैं आप fruit भी खा सकते हैं और एक आपको आम के बारे में सूचके एक happiness से आते हैं हम आम खा सकते हैं जो हम कुछ भी खाते हैं उसका एक value है उसको कहते है glycemic index glycemic index यह बताता है कि जो आप खा रहे हैं वो glucose में बदलेगा जो fruit आपने खाया चपाति काई dessert खाया कोई भी वो sugar में बदलता है और वो कितनी देर में आपकी sugar को उपर करता है यह निर्भर करेगा कि आपने coctis type का carbohydrate खाया है तो उसमें क्या रहता है कि जो fruits होते हैं medium GI या high GI fruits होते हैं इसलिए उनका glycemic index जादा होता है तो मना किया जाता था कि आप fruit मत खाऊ अब research के हिसाब से पता चला है कि glycemic index इतना अच्छा point नहीं है हमें अब glycemic load देखना है तो glycemic load क्या है कि आपने जो fruit खाया जो आम खाया वो कितनी उसमें carbohydrate कितना है यानि जो glycemic index उस fruit का था तो उसका carbohydrate कितना है वो निर्भर करेगा portion size पे कि आपने कितने portion में वो फल खाया उसके उपर depend करेगा आपका sugar level कितना उचा जाता है जैसे कि हम अगर बात करते हैं जेनरल में तो जो fruit में 15 से 20 ग्राम carbohydrate है तो एक सफेद bread के slice में भी 15-20 ग्राम carbohydrate है अगर आप एक can cola का पीते हैं उसमें 35 ग्राम carbohydrate है और एक medium slice चॉकलेट केक में भी 35 ग्राम ही carbohydrate है तो हम यह सोचें कि आज जो आपका sugar का level होगा वो total food पे डिपेंड करेगा कि आपने total में अगर आप रोटी भी ले रहे हैं कावल भी ले रहे हैं और उपर से आम भी खा रहे हैं और डेजर्ट भी खा रहे हैं तो आपका sugar load आपकी sugar बहुत spike हो जाती है और आपका sugar out of control चला जाता है तो आप पूरे दिम का जो आपका diet है वो देखें कि अगर आपने mango खाना है तो उसका portion जो है mango का जैसे mango अगर हम लेते हैं तो उसका glycemic index 51 to 56 है और उसका जो glycemic load है वो करीबन 18-19 के पास है तो it is a medium GI and medium glycemic load fruit तो अगर वो medium glycemic index और medium glycemic load वाला fruit है प्लास उसमें आपको इतने सारे फाइदे हैं उसमें vitamin A है, B है, C है, K है, polyphenols हैं उसमें जो fiber है वो आपके health को improve करेगा पर उसका portion आप कितना खा रहे हैं यानि कि आपको आम का एक या दो slice खाने हैं और आपने देखना है कि अगर आज आपने दो-तीन रोटी खा ली हैं तो उसके बाद आप आम मत खाएं आम को खाने का समय आप रखें जो mid morning है आपका 11 बजे के करीबा उपना food खा लें या खाना खाने के बाद lunch के बाद 4-5 बजे चाय से पहले आप अपना food खा लें तो आपका समय भी निलभर करेगा उस पर कि आपने किस समय आम खाया आपकी वह blood sugar को कितना उसने बढ़ाना है वो total carbohydrate पर depend करता है तो आप ही कोशिश करें कि आप अपनी जो total आप खाना खा रहे हैं उसको ध्यान में रखें और उसके हिसाब से आप अपना fruit खाएं अपना आम खाएं और अपनी life को enjoy करें Thank you so much